हमारे देश के लोग किसी को भी राजा बना सकते हैं, किसी को भी भिखारी बना सकते हैं। समोसा खाएंगे तो बढ़िया हो जाएगा, लाल चटनी से नहीं खाना, हरी चटनी से खाना। दस हजार करोड़ की संपत्ति इनके पास है, हजारों बीघा जमीन पर अवैध कब्जा कर लिया और जब पुलिस वहां पर पहुंची, आप वो सुनना चाहते हैं जिससे आपको आनंद आता है। इसीलिए इस तरह का खिलवाड़ आपके साथ हो रहा है। आपके विश्वास के साथ धोखा करके, आपके माइंड में अपनी जगह बनाकर, आपको अपना फॉलोअर बनाकर आपके साथ बहुत बहुत गलत करते हैं। नमस्कार दोस्तों, भारत आस्था, श्रद्धा, विश्वास और संस्कृति का देश है। क्या आपको लगता है कि भारत एक गरीब देश है? नहीं, भारत एक गरीब देश नहीं है और ना ही भारत के लोग गरीब हैं। भारत के लोगों में वो शक्ति है, वो जिसे चाहें धनाढ्य बना सकते हैं, जिसे चाहें समृद्ध बना सकते हैं, चाहे वो देश की सरकार क्यों ना हो और चाहे वो देश के सामान्य लोग क्यों ना हो। जरूरत है आपके मन में अपनी आस्था और विश्वास के प्रति विश्वास जगाना। आज इस विषय पर मैं बात करने वाला हूं ना, हो सकता है वो विषय आपके मन को विचलित कर दे और यदि आपको ऐसा लगता है तो आप इस वीडियो को ध्यान से जरूर देखें, क्योंकि मेरे जीवन का उद्देश्य आपके आस्था विश्वास को ठेस पहुंचाना नहीं है, बल्कि सही जानकारी आपके साथ शेयर करना है। आइए बात करते हैं Indian religious and spiritual market के बारे में। तीन हजार छह सौ चालीस करोड़ पर एनम का टर्नओवर इस इंडस्ट्री में होता है और इस इंडस्ट्री का मतलब है आस्था, श्रद्धा, विश्वास से संबंधित बहुत सारे व्यवसाय, बहुत सारी सेवाएं, है ना। और इसकी ग्रोथ रेट की बात करूं, टेन परसेंट सी ए जी आर की ग्रोथ रेट से ये इंडस्ट्री तेजी से बढ़ रही है। ऐसे में बहुत सारे लोग इस इंडस्ट्री का दुरुपयोग कर रहे हैं, आपके जीवन के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, आपको बेवकूफ बना रहे हैं, आपके आस्था, श्रद्धा, विश्वास के नाम पर आपके दिमाग में जहर भर रहे हैं, आपके मन में ऐसी बातें भर रहे हैं जिससे आपको लगे कि नहीं, यही व्यक्ति मेरे जीवन का उद्धार कर रहा है, और आप ऐसे व्यक्ति को हजारों करोड़ की संपत्ति के मालिक बना देते हैं और बाद में पता चलता है कि ये लोग ऐसी गतिविधियों में संलग्न हैं जिस गतिविधियों में हमारे देश की सरकार, देश का कानून इसको प्रतिबंधित मानता है। तो ऐसे ही कुछ लोगों के बारे में बात करने वाला हूं। उससे पहले हमें जानना चाहिए कि कितना मार्केट शेयर है स्पिरिचुअल एंड रिलीजियस इंडस्ट्री का। हिंदुइज्म की बात करूं तिरपन परसेंट, इस्लाम बीस परसेंट, सिखिज्म सत्रह परसेंट, बुद्धिज्म तीन परसेंट, क्रिश्चियनिटी फोर परसेंट और अदर कम्युनिटी का तीन परसेंट मार्केट शेयर है तीन हजार छह सौ चालीस करोड़ रुपए में। ऐसे में बहुत सारे लोग इस पैसे से एक ऐसी संपत्ति बना लेते हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अगर मैं बात करूं ram rahim के बारे में, इनका नाम है गुरमीत सिंह और डेरा सच्चा सौदा के ये संचालक हैं और ये spiritual guru, actor, singer, director, producer बहुत कुछ हैं, लेकिन इनके ऊपर ऐसे आरोप हैं जो आरोप बहुत गंभीर आरोप हैं। बलात्कार, ड्रग माफिया, अवैध तस्करी, बहुत सारे ऐसे अवैध कार्यों में संलिप्त हैं। और इनकी नेटवर्थ की अगर बात करूं तो 1455 करोड़ रुपए की नेटवर्थ है। दोस्तों, एक गरीब व्यक्ति का एक एक रुपया हजारों करोड़ की संपत्ति बन सकता है और यही संपत्ति यदि सरकार के पास हो तो आर्थिक रूप में देश मजबूत होगा। लेकिन हम आस्था, श्रद्धा और विश्वास के नाम पर ऐसे लोगों को अपना गुरु मान लेते हैं जो हमारे जीवन के साथ खिलवाड़ करते हैं। ऐसे ही बहुत सारे लोग हैं, आप जानते हैं asaram बापू जी, आसुमल इनका एक नाम है और asaram बापू सेवा ट्रस्ट ये चलाते हैं, स्पिरिचुअल गुरु अपने आप को कहते हैं। लेकिन ये भी इसी तरह की गैरकानूनी गतिविधियों में संलिप्त पाए गए। महिलाओं के साथ बलात्कार, यौन शोषण जैसे गंभीर आरोप इनके ऊपर हैं। दस हजार करोड़ की संपत्ति इनके पास है और आज हमारे देश के नेता भी इनके पास जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनके पास पब्लिक है, इनके पास फॉलोअर हैं और नेता वोट बैंक की राजनीति करता है, इसीलिए ऐसे स्पिरिचुअल गुरु को वो मानता है। और जब नेता किसी गुरु को मानता है तो उसकी मान्यता और अधिक बढ़ जाती है, पब्लिक उनके ऊपर और अधिक विश्वास करती है क्योंकि बड़े-बड़े राजनेता इनके साथ होते हैं। अगर बात करूं नित्यानंद, एक इंग्लिश स्पीकिंग बॉय जिसकी वेल कमांड है गुड कम्युनिकेशन स्किल्स पर, और कम्युनिकेशन के आधार पर नित्यानंद ने भी कैलाशा के नाम से एक पूरी की पूरी कंट्री बसा दी, एक पूरा का पूरा आइलैंड बसा दिया, जहां जाने के लिए सेपरेट वीजा होता है, इनका अपना झंडा होता है। और नित्यानंद के ऊपर भी बलात्कार, गैरकानूनी क्रियाओं में संलिप्त पाए जाने के ये दोषी हैं। और आज इनकी संपत्ति की बात करूं तो दस हजार करोड़ रुपए की इनकी संपत्ति है। अगर नेक्स्ट में बात करूं तो कौन है? nirmal baba. आपने सुना होगा, समोसा खाएंगे तो बढ़िया हो जाएगा, लाल चटनी से नहीं खाना, हरी चटनी से खाना। कल आपने लाल रंग की साड़ी क्यों पहनी, आपको पीला वस्त्र दान करना है, आपको ये करना है, आपको वो करना है, वहीं से कृपा आ रही है। देखा ना टीवी पे बड़े सारे इनके प्रोग्राम आते थे। और इनका नाम क्या है? निर्मलजीत सिंह नरूला। nirmal baba के नाम से निर्मल दरबार चलाते हैं। गरीब लोगों को एक तरह से एक विश्वास देके कि आपकी ये समस्या दूर हो जाएगी, ये समाधान मेरे पास है, कैंसर दूर हो जाएगा, आपका लकवा दूर हो जाएगा, आप के पारिवारिक समस्याएं दूर हो जाएंगी, प्रेम विवाह छूट रहा है वो मिल जाएगा, घर परिवार में कलेश है, गृह शांति नहीं है तो वो सारी आपको मिल जाएगी। और निर्मल दरबार के नाम पर 235 करोड़ रुपए की नेटवर्थ nirmal baba ने इकट्ठी कर ली है। Next that is Rampal ji Maharaj. Rampal ji Maharaj, Rampal Singh इनका नाम है और संत रामपाल जी महाराज के नाम से संस्था चलाते हैं। अभी कुछ दिन पहले भी आपने न्यूज में देखा होगा कि हरियाणा जैसी जगह में हजारों बीघा जमीन पर अवैध कब्जा कर लिया और जब पुलिस वहां पर पहुंची तो इनके अनुयायी वापस पुलिस पर अटैक करने लगे और ये भी जेल में। 100 करोड़ की संपत्ति इन्होंने इकट्ठी कर ली लोगों की आस्था, विश्वास और श्रद्धा के साथ खिलवाड़ करके। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हमारे देश में हैं। radhe maa तो आपने सुना ही है। radhe maa जो अपने आप को स्पिरिचुअल गुरु मानती हैं और इनका पूरा नाम है सुखविंदर कौर और ये भी radhe maa चैरिटेबल सोसाइटी चलाती हैं। स्पिरिचुअल गुरु होने के बावजूद भी ये हिंदुस्तान में अलग वेशभूषा और विदेशों में जाके मिनी स्कर्ट टॉप पहनकर ऐसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व पाई गई जिनकी वजह से हमेशा विवादों में बनी रहती है और मीडिया से बदतमीजी करती हैं और लोगों की आस्था और विश्वास के साथ खिलवाड़ करती हैं। आज इनकी भी अगर मैं नेटवर्थ की बात करूं तो 100 करोड़ रुपए से ज़्यादा की नेटवर्थ इन्होंने इकट्ठी कर ली है। तो मैं बात कर रहा हूं कि हमारे देश में बहुत सारे लोग आपके विश्वास के साथ धोखा करके, आपके माइंड में अपनी जगह बनाकर, आपको अपना फॉलोअर बनाकर आपके साथ बहुत बहुत गलत करते हैं। अगर बात करूं इस समय सबसे ज्यादा विवादों में कौन है, dhirendra shastri, bageshwar dham, बाबा बागेश्वर। bageshwar dham के 26 साल के ये गुरुजी, इन्होंने 19.5 करोड़ की नेटवर्थ बना ली। और ये क्या करते हैं, mind reading करते हैं। लेकिन mind reading को स्पिरिचुअलिटी के साथ जोड़ दिया, लोगों की समस्याओं को दूर करने लगे, लोगों की कैंसर की बीमारियां दूर करने लगे। बैठे बैठे वो बहुत सारे लोगों का जो भी उन्होंने क्राइम किया उसके बारे में बता देते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को तो हॉस्पिटल में बिठा देना चाहिए, ऐसे व्यक्ति को तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में बिठा देना चाहिए जो सामने वाले व्यक्ति के बारे में जान जाए कि किसने मर्डर किया है, किसने नहीं किया है, किसने गलत किया है, किसने सही किया है। बिना किसी रूल, बिना किसी रेगुलेशन, बिना किसी जजमेंट के ये व्यक्ति सबके बारे में सब कुछ जान लेते हैं, है ना। और बड़ी बड़ी बीमारियों को यूं सॉल्व कर देते हैं। लकवा है, dhirendra shastri जी ठीक कर देंगे, कैंसर की बीमारी है dhirendra shastri जी ठीक कर देंगे। बड़े बड़े हॉस्पिटल्स में इनकी फ्रेंचाइजी खुल जानी चाहिए, बड़े बड़े जो न्यायिक क्षेत्र है वहां पर इनको बिठा देना चाहिए, इनके अनुयायियों को बिठा देना चाहिए जो बड़े बड़े समस्याओं का समाधान ऐसे ही कर देते हैं, जबकि ये सिर्फ mind reading करते हैं। दोस्तों, आस्था और विश्वास के इस खेल में जब इनके ऊपर बहुत अधिक शिकंजा कसने लगा तो इन्होंने रामबाण अपनाया। और वो क्या, भारत जैसे देश में हिंदुत्व को लेकर अगर आप बात करते हैं तो सारे हिंदुत्व वाले लोग आपके साथ होंगे। सनातन धर्म को लेकर आप बात करते हैं तो सारे सनातनी आपके साथ होंगे। आप भगवान राम के बारे में बात करते हैं, आप हनुमान के बारे में बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं हिंदू की जो हिंदुत्व की भावना है ना वो जाग जाती है और वो कहते हैं कि ठीक है, कर कुछ भी रहे हैं पर हिंदुत्व की बात कर रहे हैं, घर वापसी की बात कर रहे हैं, क्रिश्चियन को हिंदू बना रहे हैं, है ना। तो इस तरह से आप देखेंगे अभी जो इनकी कुल संपत्ति है वो 19.5 करोड़ रुपीस है। अगले ही कुछ वर्षों में आप 190.5 करोड़ की संपत्ति देखना, फिर 1900 करोड़ की संपत्ति देखना। क्यों? क्योंकि हमारे देश के लोग किसी को भी राजा बना सकते हैं, किसी को भी भिखारी बना सकते हैं, किसी को भी धनाढ्य बना सकते हैं और किसी को भी शिखर तक पहुंचा सकते हैं। और हमारे देश की मीडिया भी इसमें बहुत अधिक बड़ा रोल प्ले करती है। मीडिया पर अगर आप देखें तो सारे न्यूज चैनल bageshwar dham की बात कर रहे हैं, जैसे एक स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम चल रहा हो। मुझे नहीं पता कि आप इस बात को कैसे सोचेंगे, आप सनातन धर्म को लेकर क्या सोचते हैं, आप हिंदुत्व को लेकर क्या सोचते हैं, पर मैं बात कर रहा हूं कंट्रोवर्सी के बारे में। ये जानते हैं कि कौन सी कंट्रोवर्शियल बात किस व्यक्ति को कहां पहुंचा सकती है। आज हमारे देश में हजारों ऐसे धर्मगुरु हैं, हजारों ऐसे लोग हैं जो सच्चाई, विश्वास, आस्था, श्रद्धा के साथ खिलवाड़ नहीं करते। वो हमेशा वो चीज आपको बताते हैं जो आपके जीवन में सत्य हो सकता है, लेकिन आप वो सुनना चाहते हैं जिससे आपको आनंद आता है। इसीलिए इस तरह का खिलवाड़ आपके साथ हो रहा है।
बहुत जल्दी बहुत सारे गुरुओं का भांडाफोड़ और कम समय में होने वाला है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अपने दिमाग की शक्ति को उजागर करें और पूर्ण विश्वास के साथ ऐसे व्यक्तियों का चयन करें जो वास्तविकता में देश के लिए कुछ कर रहे हैं, वास्तविकता में मानव सेवा के लिए कुछ कर रहे हैं, वास्तविकता में आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनाने के लिए देश के लिए प्रयास कर रहे हैं। ऐसे व्यक्तियों का आप अनुकरण करें और ऐसे ढोंगी बाबा, अवैध कार्य करने वाले लोगों का बहिष्कार करें, तभी देश का आर्थिक विकास होगा और तभी आप भी सक्षम व्यक्ति बन पाएंगे। इसके अलावा आपको जो भी कुछ लगता है कि कौन-कौन से ऐसे बाबा हैं, कौन-कौन से ऐसे लोग हैं जो धर्म के नाम पर आपकी आस्था, विश्वास और श्रद्धा के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, उसके बारे में कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं ताकि बाकी लोग भी उनके बारे में जान सकें। मीडिया में सब कुछ नहीं आता, लेकिन बहुत सारे लोगों को कई सारी बातें पता होती है, इसीलिए कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।